ग्रीन बोर्ड पर हमेशा की तरह आप सभी का स्वागत है, मिरा नाम है मंदीप, इस वीडियो में बात करेंगे आपके math की सबसे बड़ी problem की, और सबसे बड़ी problem क्या है भाई, trigonometry सबसे बड़ी problem है कि क्लास 10 में ये पहली बार आती है, trigonometry में दो important चीज़े मैंने introduction वाली जिस trick का यूज करके आप trigonometric ratios को भी बिल्कुल इस तरह से याद कर पाओगे कि कभी life में नहीं भूल पाओगे, class 10 में भी मैंने इसी trick का यूज करके trigonometric ratios को और trigonometric formulas को याद किया था, यही trick आपके साथ मैं साज़ा करने वाला हूँ, share करने वाला हूँ, तो जो भी हमारे trig trigonometric की tricks हैं, ratios के लिए सबसे पहले शुरू करते हैं guys, next page से, जो भी हमारी trigonometry में ratios आती हैं, उनको याद करने के लिए trick से पहले आपको triangle के बारे में पता होना चाहिए, इस तरह से हमारा triangle होता है, भाई, इसमें perpendicular होता है, base होता है, और हाइपोटेनियस होती है, perpendicular को लंब कह जाता है, गलत मत सुन लेना, यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, base को आधार कहा जाता है, और हाइपोटेनियस को करने कहा जाता है, जो trick मैं बताने माला हूं, वो हिंदी मीडियम वाले students के भी काम आएगी, और English मीडियम वाले students के लिए भी काम आएगी, तो भाई, trick क्या है, ज उसके बाद, बदरी, प्रसाद, हर हर बोले, ठीक है, पंडित, बदरी, प्रसाद, हर हर बोले, सोना, चांदी, तोले, आपको यह याद करना है, पंडित, बदरी, प्रसाद, हर हर बोले, सोना, चांदी, तोले, मैंने बार-बार आपको इसको repeat कर दिया है, पंडित, बदरी ratios बना सकते हैं यह English medium वाले students के लिए काम आएगी तो देखो यहाँ पर S4 क्या होता है सोना होता है S4 सोना S4 होता है हमारा sign A ठीक है equals to में आप यहाँ पर देखो पंडित का P ले लो और जो नीचे हर दिया गया है उसका H ले लो तो sign A क्या होता है P4 पंडित अपोन में H4 हर perpendicular अपोन hypotenuse होता है यह trigonometric ratio हमें मिल गया है इस मंतर का यूज करके sign A के लिए इसी तरह से जो हमारा अगले वाला है चांदी C से होता है और C से ही होता है हमारा को से तो को से A equals to में हमारा क्या हो जाएगा भाई B4 बदरी और H4 हर B से हमारा होता है B से और H से होता है हमारा यहाँ पर hypotenuse बदरी का B और हर हर का H ले ले लेंगे तो ten a अगर हमारे पास ten a है तो हमें क्या करना है, प्रसाद का P और बोले का B हमें ले लेना है, यानि कि perpendicular upon में B से, तो आपको क्या याद रखना है, देखो, P से पंडित, B से बदरी, P से प्रसाद हर हर बोले, पंडित, बदरी, प्रसाद हर हर बोले, सोना, चांदी, तोले, इस तरह से आप trigonometric ratios को याद कर सकते हो, एक बार इस ट्रिक से आपने याद कर लिया, मैंने क्लास 10 में याद किया था, 2010 के आज पास, मुझे आज तक 14 साल बाद भी, मुझे आज तक ये ट्रिक की याद है, और सारे के सारे trigonometric ratios याद है, मैं कभी भूल नहीं पाया हूँ, आप भी इसी तरह से कभी भू नहीं पाओगे, ये तो हुआ English Medium वाले students के लिए, अगर तुम Hindi मीडियम में हो, तो भी आपके लिए एक trick मैंने बनाई है, तो आपको देखो एक चीज याद रखनी है, sign A, course A और 10 A ये तो आपको याद रखना है, आपको उसके बाद trick क्या है, देखो, लाला आया लेकर कच कच्चे कच्चे आम, इस तरह से आप trick की याद कर सकते हो, लाला आया लेकर कच्चे कच्चे आम, अब इसमें trick क्या है, तो देखो, sign A हमारा as it is लिख देना है, equals to में, L से लाला होता है, ठीक है, और L से ही हमारा लंब होता है, L से लाला, L से लंब हो जाएगा, तो यहाँ बटे में, यहाँ पर आ जाएगा हमारा कर्ण, यह trick किसके लिए हुई है, हिंदी मीडियम वाले students के लिए, इसी तरह से यहाँ पर हमारा course A है, तो भाई course A लिख लो, equals to में, हमारा यहाँ पर है आया, A for आया, A for आधार होता है, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा आधार, औ और नीचे हमारा आ जाएगा यहाँ पर, K से कच्चे होता है, और K से ही हमारा कर्ण भी होता है, तो नीचे आ जाएगा यहाँ पर कर्ण, बिल्कुल इसी तरह से, 10 A हमारा यहाँ पर हमें लिख लेना है, भाई, 10 A हमारा आ जाएगा, equals to में, हमारा क्या है, लेकर, L4 लेकर और L4 लंब होता है तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा लंब और नीचे हमारा क्या है आम आ जाता है A से आम होता है और A से ही आधार होता है तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा आधार इस तरह से आपने याद कर लेना है ट्रिक क्या है भाही लाला आया लेकर कच्चे कच्चे आम है इस तरह से trigonometric ratios आप याद कर सकते हो अगर आप English medium वाले student हो तो पंदित बदरी प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले इस वाले trick का यूज़ कर लेना अगर आप Hindi medium में हो तो लाला आया लेकर कच्चे कच्चे आम इस वाले trick का यूज़ कर सकते हो trigonometric ratios याद करने की ये बहुत आसान trick मैंने आपको बता दी है अब इन tricks का यूज़ करना है आपको exam में जब जाओगे exam से मुझे याद आया कि भाई Oswal Guru कुल के most likely CBSC question banks है ये question bank आपके लिए design किये गए है ताकि exam में आप अच्छा perform कर सको ये math, science, social science सभी subjects के लिए available हैं इन में जो भी questions दिये गए हैं वो exam में हमेशा आते रहे हैं previous year के questions भी दिये गए हैं और आगे exam में कैसे questions आएंगे वो भी दिये गए हैं अगर आप इनको purchase करके practice करोगे तो definitely exam में improvement हो जाएगा इनको purchase करना है तो link description box में दिया गया है या फिर direct Amazon पे जाओ सर्च कर लो Oswal Guru कुल most likely CBSC question banks purchase करो, practice करो और exam में अच्छा score कर लो अब बात करते हैं भाई trigonometry formulas की trigonometry सबसे difficult chapter है भाई और इसके formula भी difficult है है formula में अक्सर जो student है वो confused हो जाते हैं उसी confusion को दूर करने के लिए भाई trig में लेकर आया हूँ trigonometry के जो भी हमारे ये तीन formula होते हैं तीनों के तीन formula याद करने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है एक formula अगर आप याद कर लेते हो तो बचे हुए जो दो formula है वो आप अच्छी तरह से बना सकते हो खुद से ही सबसे पहले देखो माल लो आपको एक formula याद है ये तो अक्सर याद हो ही जाता है sin square a plus cos square a equals to 1 होता है बचे हुए जो दो formula होते हैं उसमें आप confused हो जाते हो बहुत सारे student confused रहते हैं कि भाई 10 square a के साथ में हमें sec square a रखना है cosec square a रखना है या क्या रखना है इस चीज़ को लेकर confusion रहती है आपके दिमाग में तो ये confusion भी आपकी दूर हो जाएगी अगर आपने सिरफ एक formula याद कर लिया ठीक है जैसे आपने माल लो ये वाला formula याद किया है इस वाले formula से आप बचे हुए दो formula कैसे बना सकते हूँ इस formula के सबसे पहले यहाँ पर लिख लेना है sin square a उसके बाद plus में यहाँ पर आ जाएगा मेरा cosec square a equals to में होता है 1k आपको formula बनाना है न तो formula बनाने के लिए सबसे पहले क्या करो जो भी हमारे यहाँ पर पूरा का पूरा formula है formula की हर एक term को आप divide कर दो किस से divide करना है भाई मैं यहाँ पर divide कर देता हूँ cosec square a से सबी को यहाँ पर मैं cosec square a से divide करूँगा 1 upon में यहाँ पर भी आ जाएगा मेरा cosec square a अब आप यहाँ पर जो magic होने वाला है उसको देखो sine square a upon cose square a आपको trigonometric ratios पता है sine upon cose किसके equal होता है 10 के equal होता है तो भाई sine square a upon cose square a यह किसके equal हो जाएगा यहाँ पर 10 square a के equal हो जाएगा plus का sine लगा लो भाई उपर भी cose है नीचे भी cose है तो मैं क्या करूँगा जो भी मेरा cose a है उससे cose a को काट दूँगा काटने के बाद बचेगा क्या मेरे पास यहाँ पर 1 बच जाएगा equals का sine लगा लूँगा 1 upon में cose square a यहाँ पर आ जाता है तो देखो भाई 1 upon में cose किसके equal है sec के equal है तो equals to में यहाँ पर आ जाएगा मेरा sec square a आप अगर आप ध्यान से देखोगे तो 10 square a plus 1 equals to me sec square a यह हमारा formula बन जाता है दूसरे वाला दूसरे वाले formula में क्या है 1 plus 10 square a 1 plus में 10 square a equal होता है हमारा sec square a के दूसरे वाला formula हमने क्या किया first वाले formula का use करके second वाला formula यहाँ पर बना लिया अब आप कहोगे कि third वाला formula कैसे बनाए बिल्कुल कहना चाहिए भई आपको तो भई यहाँ पर क्या किया जाएगा जो भी मेरा पहले वाला formula है यहाँ पर sin square a उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा plus में cos square a और जो भी हमारा plus का one है वो as it is लिख लेना है हमने क्या किया जो भी हमारा first वाला formula था as it is यहाँ पर write down कर लिया हमने पहले यहाँ पर cos square a से सभी को divide किया था अब की बार आप क्या करो sin square a से divide कर दो तो मैं कर देता हूँ sin square a यहाँ पर भी sin square a उसके बाद यहाँ पर भी मेरा sin square a गलती हमसे क्या हो गई है कि भाई यहाँ पर plus का sign लग गया है जो की formula के according आएगा equals का sign I know my mistake मैंने उसको सुधार दिया है अब यहाँ पर आप देखो sin a upon में sin a यहाँ पर आया है quote होता है ठीक है तो यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा quote square a आ जाएगा equals to me one upon में sin square a है one upon में sin क्या होता है भाई cosec होता है तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा cosec square a देखो आप ध्यान से क्या हमारा third वाला formula बन गया है one plus में quote square a plus में cosec square a ये हमारा third वाला formula हमने यहाँ पर बना लिया है आप एक formula याद करो सिर्फ ये वाला और उससे बचे हुए जो भी formula है वो आसानी से बना सकते हो ये खुद भी आप try करना जो भी आपकी notebook है rough notebook है उसमें इस तरह से try करोगे तो आपको formula तो याद होगा ही जो confusion रहती है ना कि 10 square के साथ क्या आएगा या cosec square a के साथ क्या आएगा वो confusion भी आपकी दूर हो जाएगी मैंने आपको कई सारे trick बता दी हैं trigonometric की trigonometric ratios से related trigonometric formulas से related तो उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को अपने classmates के साथ भाई share सबसे पहले कर देना है इस trick को फैला देना है वीडियो को like कर देना है और जो भी नए students आते हैं चैनल को subscribe कर लेना है क्योंकि भाई green board चैनल पर इसी तरह से math और science की educational videos आती रहेंगी हमेशा के लिए so इस वीडियो में इतना ही मिलूँगा आप से इसी तरह की next educational video में